बच्चों, साइंस कॉमर्स का आज हिंदी कोर का एग्जाम हो चुका है। आप लोग आंसर मिला सकते हैं, आप लोगों ने कितना सही किया है। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और ज़रूरतमंदों को यह वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे पहले आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तीस को है। यहाँ से आपको निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर एक से चार के सही विकल्प का चयन करना है। यहाँ लिखा है, डुबकियाँ सिंधु में गोताकार लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। तो इसको आप लोग देख लिए होंगे। सीधे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, गोताखोर खाली हाथ लौटने पर क्या करता है? तो यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। आ, मिलते हैं सहज मोती गहरे पानी में, बढ़ता दूना उत्साह इसी हैरानी में। मतलब गोताखोर क्या करते हैं कि बार बार क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, मतलब पुनः दूने उत्साह से प्रयास करते हैं, इसलिए पहला का बी हो जाएगा आपका। दूसरा है, कोशिश करने वालों को क्या मिलता है? तो कोशिश करने वालों को हमेशा सफलता मिलता है। तीसरा है, असफल होने पर व्यक्ति को क्या करना चाहिए? तो सो जाना चाहिए, पुनः प्रयास करना चाहिए, कमियां देखनी और सुधारनी चाहिए, इनमें से कोई नहीं। तो कोई भी असफल होता है तो उसमें उसको कमी को ढूंढना है और उसे दूर करके उसमें सुधार करना चाहिए, इसलिए इसका सी आंसर हो जाएगा। चौथा है आपका, असफलता क्या है? तो असफलता जो है वो एक चुनौती है, मतलब आप चुनौती का सामना कीजिए और उसकी कमी को दूर कर आप सफल हो सकते हैं। तो चौथा का ए हो जाएगा चुनौती। पाँच से मतलब आपको गद्यांश को पढ़ना है और पाँच से आठ के सही विकल्प का चयन करना है। तो इसको आप लोग देख लिए होंगे। सीधे हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं। आमदनी से अधिक खर्च करने का क्या कारण है? तो आमदनी से अधिक खर्च करने का कारण होता है दिखावा। यहाँ आदमी दिखावा में ज़्यादा खर्च करता है, इसलिए पांचवा का ए हो जाएगा। छठा है, आय बढ़ाने के लिए कभी-कभी मनुष्य कहाँ फंस जाता है? तो हमेशा अनुचित कार्य में, समुचित कार्य में, उपयुक्त कार्य में, इनमें सभी। तो आपका हो जाएगा अनुचित कार्य में फंस जाता है। सातवां है आपका, खर्च कैसे करना चाहिए? तो खर्च जो है वो हमेशा बजट बनाकर करना चाहिए। बजट क्या होता है? तो आय और व्यय का हिसाब किताब होता है, मेरा कितना आमदनी है, कितना खर्चा है, तो हमेशा अपना बजट बनाकर ही खर्चा करना चाहिए। सातवां का ए हो जाएगा। आठवां आपका, सुख शांति कब मिलती है? तो सुख शांति कब मिलती है? जब आप अपने आय के आधार पर खर्च कीजिएगा तब आप सुख शांति में रहिएगा। तो यहाँ पर बी हो जाएगा, आठवां का बी। नौवां है, समाचार पत्र की आय का प्रमुख स्रोत क्या है? तो समाचार पत्र का बिक्री से और उसमें छपे विज्ञापन से समाचार पत्र की आय होती है, इसलिए आपका सही आंसर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों।
दसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से पत्राचार का कौन सा प्रकार है? तो पत्राचार का इसमें सभी प्रकार है, इसलिए आपका दसवां का डी हो जाएगा, इनमें सभी। ग्यारह है, संचार के मुद्रण माध्यम में किसे शामिल किया जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा मुद्रण माध्यम में पत्रिकाएं, पैम्पलेट, समाचार तीनों शामिल किया जाता है, मतलब छपाई में, तो इसलिए हो जाएगा डी, इनमें सभी। बारह है आपका, भारत में हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा माना जाता है? ये क्वेश्चन बार बार रिपीट करता है और इस बार फिर आ गया। उत्तर मार्तंग जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। तेरह नंबर है, फीचर में तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग होता है, तो किस तरह का होता है? तो ये होता है मनोरंजक। तो तेरह का आपका हो जाएगा बी, मनोरंजक। चौदह है, मुद्रण की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो मुद्रण की शुरुआत जो है वो चीन से हुई थी। पंद्रह से अठारह पर आपको पद्यांश को पढ़कर उसका उत्तर देना है। तो यहाँ पर लोग पंद्रह क्वेश्चन पर आते हैं। कवि के रोने को संसार क्या कहता है? तो उसको क्या कहता है? गाना कहा जाता है। तो यहाँ ए हो जाएगा पंद्रह का एक गाना। सोलह नंबर है, कवि फूट पड़ा संसार क्या कहता है? तो यहाँ पर फूट पड़ा मतलब छंद बनाना संसार कहता है। तो सोलह का ए हो जाएगा छंद बनाना। सत्रह है, प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता जो है वो आपका हरिवंश राय बच्चन है। सत्रह का सी हो जाएगा हरिवंश राय बच्चन। अठारह है, कवि दुनिया का क्या है? तो कवि जो है दुनिया का क्या है? तो दीवाना है। अठारह का ए हो जाएगा दीवाना। उन्नीस है आपका, आत्म परिचय कविता किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये लिया गया है निशा नियंत्रण से। बीस नंबर है, पतंग कविता के कवि हैं। तो पतंग कविता के कवि है आपका आलोक धनवा। इक्कीस नंबर है, शारीरिक रूप से दुर्बल और पीड़ाग्रस्त कौन है? तो एक विकलांग है। तो यहाँ आपका ए हो जाएगा विकलांग। कविता शहर स्वीकारा है के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार जो है वो गजानन माधव मुक्तिबोध हैं। तो आपका यहाँ डी हो जाएगा गजानन माधव मुक्तिबोध। तेईस नंबर है, कवि ने किस खेत की बात की है? तो कवि ने कागज रूपी खेत की बात की है, सी हो जाएगा। चौबीस है, भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? तो लक्ष्मी या लक्ष्मीन था। यहाँ लक्ष्मीन भी हो सकता है, तो ये लक्ष्मी आपका करेक्ट आंसर है। चौबीस का डी हो जाएगा। पच्चीस है, बाजार दर्शन पाठ के लेखक का नाम है, तो जैनेन्द्र कुमार जो है वो बाजार दर्शन पाठ के लेखक है। लेखक से बहुत सारा क्वेश्चन आया है। लुट्टन सिंह पहलवान किस उम्र में अनाथ हो गया था? तो ये जो है नौ वर्ष की उम्र में ही अनाथ हो गया था। सत्ताईस है, सिल्वर वेडिंग पाठ के लेखक कौन है? तो सिल्वर वेडिंग पाठ के लेखक मनोहर श्याम जोशी हैं।
अट्ठाईस है, जूझ नामक पाठ मूल रूप से किस भाषा में लिखा गया था? तो ये आपका मराठी भाषा में लिखा गया था, तो अट्ठाईस का सी हो जाएगा। उनतीस है, अतीत के दबे पांव के लेखक का नाम है। लेखक से बहुत क्वेश्चन आया है, इसका आंसर हो जाएगा ओम थानवी। और लास्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो का अर्थ है, तो मोहनजोदाड़ो का अर्थ होता है मुर्दों का टीला, तो तीस का आपका सी हो जाएगा। तो बच्चों ये थे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तीस नंबर के। आप लोगों ने कितना सही किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर मिल, बताइएगा। जल्द ही हम सब्जेक्टिव वीडियो भी बनाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।